नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप News4Nation पर। देश को नई संसद आज से मिल गई है। प्रधानमंत्री मोदी ने इसका लोकार्पण किया है। थोड़ी देर पहले धार्मिक अनुष्ठान के साथ ही देश को उसका नया संसद समर्पित कर दिया गया है, लेकिन इस पर सियासत थमने का नाम नहीं ले रही। RJD की तरफ से एक तस्वीर जारी की गई है जिसमें नए संसद भवन की तुलना ताबूत से की गई है और इसके बाद bihar के साथ साथ देश भर में जो है इस पर नया बवाल जो है वो मच गया है। BJP के निशाने पर RJD आ गई है और लगातार BJP ने ये कह दिया है कि आप नजरबट हैं, आप जो है छाती पीटते रहिए, आपको जवाब दिया जाएगा। दरअसल हुआ कुछ यूं है कि आज नए संसद भवन का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है लोकार्पण किया है। इस नए संसद भवन का जो है जबरदस्त विरोध भी हो रहा है। 20 से ज्यादा राजनीतिक दल जो है इस पूरे कार्यक्रम से उन्होंने खुद को अलग किया, जिसमें RJD भी शामिल है। RJD की तरफ से जो है एक तस्वीर साझा की गई जिसमें नए संसद भवन का एरियल व्यू है और साथ ही उसके बगल में एक ताबूत की तस्वीर है और जो डिजाइन है उसको कोरिलेट करने की कोशिश हुई है कि जो ये ताबूत नुमा संसद भवन आपने बनाया है ये आपकी विदाई का सूचक है, ये कहने की कोशिश इशारों ही इशारों में RJD की तरफ से की गई है। पूछा है ये क्या है और उसके जवाब में अब आज जो है BJP ने बड़ा हमला बोला है। BJP ने हमला बोलते हुए कहा है कि आपको देश की जनता जवाब देगी, ये देश को गौरवान्वित करने वाला पल है। RJD के ट्वीट पर BJP का पलटवार है और ये कहने की कोशिश की, किया गया कि जनता इसी ताबूत में आपको गाड़ देगी, ये कहने की कोशिश की है। ये साथ कह रहे हैं कि आप नजर बट्टू हैं और कुछ नहीं है, जनता जवाब देगी। 24 के चुनाव में आपके किसी भी आदमी को इसमें आने का मौका नहीं देगी, जनता लोकतंत्र के मंदिर में आने का मौका नहीं देगी, ये BJP का कहना है। बता दें कि 24 के चुनाव के पहले प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से आ, कोरोना काल में जैसे संसद भवन और सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी, उसके एक अहम कड़ी यानी कि नए संसद भवन का लोकार्पण किया गया है, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा जो है नए सिरे से बनाया गया है, जिसमें बैठने वालों की क्षमता ज़्यादा रखी गई है। तीन सौ चौरासी राज्यसभा के अंदर, जबकि आठ सौ अट्ठासी लोकसभा के अंदर में जो है सदस्य कुल अब बैठ सकेंगे। कई दल हैं जो कि इसके विरोध में खड़े हैं। कांग्रेस ने इसकी अगुवाई की तो जदयू, RJD जैसे जो पार्टियां हैं वो भी उनके साथ खड़ी हो गई। बीस से ज़्यादा दल ऐसे हैं जो कि इस पूरे कार्यक्रम से का बहिष्कार कर रहे हैं, कह रहे हैं कि संसद भवन का लोकार्पण राष्ट्रपति के हाथों से होना चाहिए था। तो दूसरी तरफ BJP भी लगातार जो है हमलावर है और bihar में तो खूब सियासत हुई। nitish kumar ने विधानसभा के विस्तारित भवन से लेकर के तमाम जो भी उद्घाटन किए उस वहां पर पहुंच करके वहां पर हो हल्ला किया गया, वहां पर एक तरीके से कहें कि जो है पोल खोल कार्यक्रम का आयोजन किया गया। दूसरी तरफ जदयू के नेता जो हैं उपवास पर बैठने वाले हैं थोड़ी देर में और इसी बीच में RJD का ये ट्वीट और इस ट्वीट के बाद जो है जो है जबरदस्त कहें कि बहस छिड़ गई है। लगातार BJP ये कह रही है कि RJD ने संसद भवन का, लोकतंत्र के मंदिर का अपमान किया है।
और जनता इसका सबक सिखाएगी उनको। ताबूत से तुलना की है, ये क्या है पूछा है तो BJP ने इसका जवाब देते हुए कहा है कि इसी ताबूत में देश की जो जनता है आपको गाड़ देगी। जो भी अपडेट होगी देंगे News4Nation पर। नमस्कार।